रक्षा बंधन का त्योहार हिंदू धर्म में बहुत महतपुन होता है लेकिन इस साल रक्षा बंधन के दिन भद्रा नक्षत्र ने सबको असमंजस के सिती में डाल दिया है इस साल भद्रा लगने की वजह से रक्षा बंधन का त्योहार दो दीन बनाया जा रहा है रक्षा ब के पहले राखी बांध सकते हैं इसके अलावा भी बिद्वानों के अनुसार भध्रा के मुखकाल की पाच घटी के पशात पुछकाल में यानी 30 ओगस को दो पहर साधे तीन बजे से शाम साधे छे बजे के बीच भी आप राखी बांध सकते हैं कई लोगों के मन में या भी भ्रम पैदा हो रहा है कि आखिर क्या राखी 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 को बांधना शुब होता है या नहीं आई जानते हैं इसको लेकर क्या मानियताएं हैं कई लोगों का मान नहें कि राद को राखी बांधना शुब नहीं होता है लेकिन आपको बता दियें कि इस बार भद्रा के कारण राखी का मुहर्थ राद को ही है भद्राकाल में राखी बांधना वर्जित माना जाता है इसलिए आपको मुहर्थ के नुसार ही राखी बांधनी चाहिए पहले त पूरे दिन खुश्या मनाओ और कभी भी राखे बांद लो लेकिन आज के समय में दो दो तीथियों और भद्राओं ने त्योहार का मज़ा किरकिरा कर दिया है भद्राकाल के कारण लोगों को कुछ अशुब होने का दर होता है परंपरा और शास्तुरों के अनुसार अक्षा मिनट पर समाप्त हो जाएगी यानि इस तिथी के बीच रक्षा बंधन का त्योहार मना सकते हैं भद्राकाल का समय क्या है भद्राकाल 30 ओगस को भद्रा सुभा 10 बच कर 58 मिनट से रातरी 9 बच कर एक मिनट तक रहेगी भद्रा का निवास धर्ती पर होने के कारण शुब का जा सकते हैं इसका मतलब यह है कि सुभा 7 बच के पहले राक्षा बना सकते हैं क्यूकि इसके बाद पृर्णिमा तिथी का लोप हो जाएगा परनतु ऐसा नहीं है